Hey guys welcome back to my YouTube channel तो आज हम Dragon God सीरीज़ को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, वो सेफली ब्लैक होल से बाहर निकल आते हैं। तो एपिसोड नंबर 96 की स्टार्टिंग होती है। लांजानी ने अपनी सुपर स्पिरिट एनर्जी को यूज़ किया होता है, जो कि उसकी बॉडी को कवर कर रही होती है, ताकि वो होल से परफेक्टली पास हो सके। और वो जो एनर्जी होती है, वो शिप को ही कवर कर रही होती है, वो बाहर आ जाते हैं। जॉनी खुश होता है और वो बोलता है कि हमने कर दिखाया है। लुफेंग बोलता है हाँ। फिर ऐसे ही अनाउंसमेंट होती है कि अटेंशन हमारी तरफ़ आ जाओ। इन्वेस्टिगेशन के लिए हमारी तरफ़ आ जाओ। बाकी सभी हैरान हो जाते हैं। जॉनी बोलते कैप्टन चल क्या रहा है? डेंगू बोलते मुझे भी नहीं पता। ये शायद तुम्हारी वजह से हो सकता है, मेरे को कमांड करने दो। डेंगू सोच रहे थे ग्रेट है, मेरे पास अभी भी चांस है, मैं इस शिप के ऊपर टेक ओवर कर सकता हूँ। डेंगू बोलते मेरे को बात करने दो इनसे। जॉनी सोच ही रहा होता है, डेंगू सोच रहा होता है कि इन्हें सिर्फ़ मनी चाहिए हमसे। चलो मैं देखता हूँ कि तुम डरे हुए कि नहीं। जॉनी बोलता है सेफ़ केजेस को ओपन करो फुल पावर स्पीड अप हमें रश करना पड़ेगा, यहाँ से भागना पड़ेगा। इनविजिबल मोड को अनेबल करो। डेंगू डेंगू को ज़्यादा हैरान हो जाता है और बोलता है, क्या? जॉनी जल्दी से मूव कर रहा होता है, वो शिप्स के पीछे पड़ी होती हैं। जॉनी बोलता है टारगेट क्लोक करो एंटी मैटर रॉकेट्स को लॉन्च करो। वो ऐसे शूट कर रहा होता है उन पायरेट्स की तरफ़। वो जो एक्सप्लोजन होती हैं, वो उन पायरेट्स को मार रही होती हैं। डेंगू को ज़्यादा हैरान हो जाता है बोलता है, क्या तुम बेवकूफ़ हो? हम भाग भी सकते थे, अभी हमारे पीछे पड़े हुए हैं। जॉनी बोलता है ओ तुमने तो ऐसा कुछ भी नहीं बोला। हम कैसे यहाँ से जा सकते बिना अटैक किए हुए? डेंग बोलता ध्यान से हमें सराउंड कर लिया गया है। जॉनी बोलता है, चलो, खत्म करते हैं इसे, सभी सीधे रहना। फिर लांजानी ने शिप को ऐसे कंट्रोल किया, वेल जैसे कि वो टॉप टेन थाउज़ेंड में है, वेल है ही। उसने शिप की लिमिट्स को पुश कर लिया। बस जल्दी जल्दी से मूव कर रहा होता है, डेंगबू की बुरी हालत हो गई होती है। उसने स्पेशल डोजिंग टेक्निक्स को परफॉर्म किया। फिर पंद्रह मिनट के बाद वो सेफली बाहर निकल आते हैं। डेंग बोलते क्या मैं वहाँ पे जाऊँ? मेरे को वॉमिट आ रही है। बाकी भी बोल, दूसरा बोल रहा होता कोई कि मैं भी, शायद सभी के बुरे हाल होते हैं। वो एनिमीज से भाग के पहुँच गए होते हैं। इनविजिबल मोड को यूज़ करके जॉनी शांति की सांस लेता है और बोलता है कि ये कुछ ज़्यादा ही अच्छी राइड थी। डेंगू बोलता है, क्या क्या तुम बेवकूफ़ हो? तुम ऐसे क्यों ट्रबल में फंसते जा रहे हो? मैं ऐसे अकेडमी से कैसे बात करूँगा? जॉनी अपनी रिंग की पावर को यूज़ करता है और उसे म्यूट कर देता है। जॉनी बोलता है, मैं भूल ही गया था तुम्हें बताने के लिए कि मैं तुम्हें चुप भी करा सकता हूँ। मैंक्विन बोलती है, कैप्टन, तुम अपने रूम में जाओ, हम जल्दी घर में पहुँच जाएँगे। डेंगबू को ज़्यादा गुस्सा होता है, पर वो वेल कुछ बोल भी नहीं पा रहा होता। जॉनी उसे लेके जा रहा होता है और बोलता है कि अपना ध्यान दो कैप्टन, हम तुम्हें रिलीज़ कर देंगे जैसे हम पहुँच जाएँगे वापस। हमारे पास छह घंटे है वैसे भी घर पहुँचने के लिए। अब चलो देखते हैं क्या आएगा आगे। फिर हमें आफ्टरनून का सीन दिखाया था शर्क अकेडमी का। वो चाय पी रही होती है डीन शांति से मतलब रिलैक्स होके। वो सोच रही होती है, मैं पीस में हूँ, कितना ज़्यादा अच्छा दिन है वो वो अनोइंग सा बच्चा भी यहाँ पे नहीं है। तभी उसे मैसेज आता है। वो बात करती है और बोलती है, क्या, कौन है ये? वो फिर पूरी बात को सुनती है और हैरान हो जाती है। उसके हाथ से चाय का कप भी गिर जाता है। वेल बेचारी को भी टेंशन दी है जवानी ने। जवानी बोलते है कि हेलो मैडम लान जवानी मैं मतलब मैं बोल रहा हूँ, हम वापस आ गए हैं, हम भाग के पहुँच गए यहाँ पे जो टेस्ट है वो कंप्लीट हो गया है, पर कुछ इंसिडेंट हुए, हमने कुछ मिस्टेक्स की हैं। डेंगबू तुम्हें डिटेल्स बताएगा। डीन भाग के जा रही होती है, सोच रही होती है वापस आ गए हैं।
जॉनी बोलते वो बिल्डिंग के आउटसाइड में वेट कर रहा है। डीन सोच रही थी कैसे पॉसिबल है, ये चल क्या रहा है। जॉनी फिर बोलते कि इन्हें इसे रिलीज कर दो। डीन वहां पे पहुंच जाती है और देखती है उसकी तरफ। वो सोच रही थी तो डेंगबू है, क्या इसे कुछ हुआ है? वेल डेंगबू ऐसे बैठा होता है और कुछ बोल भी नहीं पा रहा होता है। डीन बोलती है वो वो कहाँ पे है, क्या हुआ उनके साथ? डेंगबू नहीं बोल पा रहा होता। डीन समझ जाती है कि क्या चल रहा है। उसने डेंगबू को रिलीज कर दिया। डेंगबू गुस्सा होता है और बोलता है वो बदतमीज से बच्चे, वो सब मर गए हैं, मतलब मैं उन्हें मार दूंगा शायद ऐसा वैसा, या फिर इसने ऐसे बोला कि वो मर गए हैं। डीन डर जाती है और बोलती है क्या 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 बोला तुमने, तुमने प्रॉमिस किया था, वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। डेंगबू बोलते है सुनो मेरी बात, मेरे को एक्सप्लेन तो करने दो मैम। डीन बोलते क्या तुम पागल हो गए हो, बेवकूफ हो क्या तुम? डेंगबू बोलते कि ये सब कुछ ये इन्होंने मेरे साथ किया है, उन्होंने मेरे को ऐसे बांध के रखा और ऐसे ट्रीट किया। वो ऐसे गुस्सा भी होता है, साथ में दर्द में भी होता है और ऐसे फिर वो बेहोश हो जाता है। डीन बोलती क्या? फिर ऐसे वो ऑफिस में वापस गए, डेंगबू बैठा होता है। डेंगबू सब कुछ एक्सप्लेन कर देता है कि क्या हुआ था। उसने डीन को और वेल उसके मास्टर को बताया, टांग जैन हुआ को। टांग जैन हुआ बोलता है जाओ डेंग तुम मजाक कर रहे हैं ना? डेंगबू बोलता है क्या तुम सोच रहे हो कि मैं अपने आप को ऐसे बेइज्जत कराऊंगा यहाँ पे और झूठी बातें बताऊंगा जिसमें मेरी बेइज्जती हुई है? क्या तुम मजाक समझ रहे हो? मैडम प्लीज मुझे कभी इस चीज को करने के लिए मत बोलना, ठीक है? डीन बोलते कि तुमने तो मेरे को डरा दिया था, पर उन्होंने कोई भी गंदी सी मिस्टेक नहीं की है, तुम इतने ज्यादा डरे हुए क्यों हो? डेंगबू हैरान हो जाता है और बोलता है क्या कोई टेरिबल मिस्टेक नहीं की है? उन्होंने लिटरली वो चीज की है, तुम कैसे ऐसे इग्नोर करने दोगे? टांग जैन वो बोलता है कि मैं ये बोल रहा हूँ कि इतना बुरा नहीं है, इन्होंने फाइनल एग्जाम के लिए किया है। डेंगबू हैरान हो जाता है और बोलता है मैं मैं घर जा रहा हूँ, मेरे को कभी भी हेल्प के लिए मत बोलना। वो भाग जाता है। टांग जैन वो बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है? डीन बोलती है कि मुझे लगता है कि हमें थोड़ी सी पनिशमेंट तो देनी चाहिए उन्हें। डेंगबू बोलता है कि हाँ मेरी एयरक्राफ्ट, टांग सेक्ट की एयरक्राफ्ट कहाँ गई? फिर हमें टांग सेक्ट के एयरक्राफ्ट पार्किंग लॉट का सीन दिखाया जाता है। डीन बोलती है कैसे सकता है, उन्होंने एक एंटायर एयरक्राफ्ट को कैसे गायब कर दिया, इन्होंने स्टील कैसे की एक एयरक्राफ्ट को? वेल इन्होंने शायद एयरक्राफ्ट ही चुरा ली है। वेल क्या ही बने हुए हैं ये। टांग जैन वो बोलते तुम्हें याद नहीं है कुछ भी, मास्टर शू ने उसे रिंग ऑफ फेट दी है। डीन हैरान होकर बोलती नहीं ऐसा कैसे सकता है, क्या वो सच्ची में चुरा के ले गए हैं? फिर हमें एक जगह का सीन दिखाता है। वेल वो ट्रेन में मूव कर रहे होते हैं, जॉनी बैठा होता है ट्रेन में और क्वान की उसके कंधे पे सोई होती है। जॉनी उसकी तरफ देख रहा होता है और वेल स्माइल करता है और उसके सर के ऊपर सर रख के सो जाता है। उनकी जो डेस्टिनेशन थी वो रॉयल अकेडमी थी स्पिरिट रियू की। उन्हें एक पर्सन को मिलना था, वेल वो नाना ही है। वेल वेल पहले सन और मून अकेडमी थी, अब पता नहीं क्यों चेंज कर दिया उन्होंने नाम। फिर हमें मिंगडू एक जगह का सीन दिखाया जाता है, जॉनी वगैरह वहां पे पहुंच जाते हैं रियू रॉयल अकेडमी में। बाइजुजू बोलती है कि हम कैसे नाना को फाइंड करेंगे, हमारे पास तो रडार भी नहीं है। जॉनी बोलता है कि मैं इसका ध्यान देता हूँ, मतलब मैं करता हूँ कुछ, मेरे पास प्लान है। जॉनी वहाँ पहुंच जाता है और गार्ड को बोलता है क्या तुम हमारी यूनिफॉर्म्स को रिकॉग्नाइज कर सकते हो, हम शर्क अकेडमी के फ्रेशमैन हैं, हम तुम्हारे स्टूडेंट्स को चैलेंज करना चाहते हैं ड्यूल के लिए, प्लीज अपने हेड मास्टर को बोलो। गार्ड बोलता है क्या शर्क अकेडमी, मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट से बात करता हूँ। फिर ऐसे हेड टीचर यू का आगे जल्दी से वो ऑफिस ले गया उन्हें, उसने अरेंज कर दिया टू वर्सेस टेन मैच को। वो जो इंसान होता है मतलब लड़की होती है वो बोलती है कि मैं प्रिपेयर करती हूँ कुछ चीज़ों को, यहाँ पे वेट करो। बाइजुजू बोलती है कि हम यहाँ पे पहुंच तो गए हैं पर हम नाना को फाइंड कैसे करेंगे। जॉनी बोलती है ऑब्वियस नहीं है, इतनी बड़ी हमने एक्सप्लोजन मचा दी यहाँ पे फाइट के बारे में, नाना तो जल्दी यहाँ पे हमें आ, मतलब फाइंड कर लेगी और आ जाएगी। तभी नाना वहाँ में पहुँच जाती है और वेल जवानी और क्वानक्यू को ज़्यादा खुश हो जाते हैं। वेल बाई जुजू बाई जुजू हक कर लेती है नाना को। नाना बोलती तुम दोनों को ज़्यादा लंबे हो गए हो, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो? जवानी बोलता है कि हम स्कूल से ब्रेक लेके आए हैं, हम रेडार को यूज़ नहीं कर पा रहे थे। तो हमने ऐसा बोला यहाँ पे कि हम स्टूडेंट्स को चैलेंज करने के लिए आए हैं। फिर हमें हेड टीचर ने अंदर आने दिया। नाना बोलती है कि मैं तुम्हारी प्रेजेंस को फील कर पा रही थी तो मैं यहाँ पे आ गई। वेट, ऐसा लग रहा है कि तुम थक गए हो। वो जो टीचर होती है वो बोलती है, ओ नाना, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? नाना बोलती है कि ये मेरे को यहाँ पे देखने के लिए आए हैं। इन्होंने तुम्हें मैच के लिए इसलिए बोला है क्योंकि मेरे को फाइंड करने के लिए आए थे, तो अब मैच की कोई जरूरत नहीं है। हेड टीचर बोलते है, रुको एक मिनट, मैंने अपने स्टूडेंट्स को बता दिया मैच के बारे में, तुम ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते हो। नाना बोलती है कि हम ऐसे कैंसिल नहीं कर सकते हैं, तो वेट करो कुछ दिन का, दस दिन का वेट, ये थके हुए हैं ना, ब्रेक चाहिए। हेड टीचर बोलते नाना ये हमारे ओनर और रेपुटेशन की बात है। नाना बोलती है तो इस मैच को मैं कैंसिल करती हूँ, मेरे स्टूडेंट्स है, मैं मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ इसके लिए। वो गुस्से से देखती है हेड टीचर की तरफ। हेड टीचर हैरान हो जाती है। नाना बोलती है चलो चलते हैं यहाँ पे। हेड टीचर सोच रही थी मैं तो मूव भी नहीं कर पा रही हूँ, ये एक गॉड लेवल वॉरियर है, मेरे को इसे डीन को रिपोर्ट करना पड़ेगा। पहले नहीं पता ही नहीं था वाओ। तभी एक बच्चा होता है वहाँ पे, वो बोल रहा था वाओ ये तीनों गॉर्जियस हैं। दूसरा बोलता है कि ये तो शर्क के स्टूडेंट लग रहे हैं, तीनों साथ में मूव कर रहे होते हैं। एक इंसान वहाँ पे होता है, वो बोलता है कि शर्क के स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं। वो आगे आते बोलते नाना हेलो, नाना क्या तुम्हें मैं याद हूँ, हम पहले दिन मिले थे। नाना बोलते नहीं मुझे याद नहीं है तुम। वो बोलते ठीक है हम स्टार्ट कर सकते हैं दोबारा से, मेरा नाम लिन टियानडाई है, मैं टीचर हूँ सेकंड क्लास का। वो अपने हाथ को आगे की तरफ करता है, नाना उसे इग्नोर मार देती है और बोलती है मेरे को जाना पड़ेगा यहाँ से। वो देख रहा होता है पीछे की तरफ नाना को, और वेल उसे शायद पसंद आ गई है। जानी बोलते है ये तुम्हें परस्यू कर रहा है, है ना? नाना बोलती है कि तुम बच्चों को पता है परस्यूइंग का क्या मतलब है? जानी बोलता है ऑफकोर्स हमें पता है, तुम ब्यूटीफुल हो तो काफी सारे लोग तुम्हारे प्यार में होंगे, क्या तुम कभी रिलेशनशिप में थे? नाना बोलती है मुझे लगता है मैं थी पर मुझे याद नहीं है। फिर ऐसे में नाना को रूम का सीन दिखाया जाता है। नाना को पता कि ये थक गए थे, मतलब नाना सही थी। वो जैसे पहुंचे और बैठे सोफा के ऊपर वो सो गए तभी। नाना सोच रही होती कि इनकी स्पिरिट एनर्जी और स्टेमिना तो ठीक है पर इनकी माइंड एनर्जी कम्प्लीटली खत्म हो गई है। वो देख रही होती है उनकी तरफ, वो दोनों स्पिरिट्स बाहर आ जाती हैं। वेल अबिस dragon और बीस्ट गॉड। वो बोलता है बीस्ट गॉड कि मैं मैजेस्टी को ग्रीट करता हूँ, मैं डीटियान हूँ किंग, प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं ट्रांसफॉर्म नहीं हो सकता तुमसे प्रॉपरली बात करने के लिए। नाना बोलती तुम कौन हो, क्या तुम स्पिरिट्स हो? डीटियान बोलती योर मैजेस्टी, तुम्हें पता नहीं है मैं कौन हूँ? नाना बोलती है कि तुम फेमिलियर से लग रहे हो पर मुझे नहीं लगता कि मैं जानती हूँ तुम्हें, तुम्हें पता मैं कौन हूँ? एबिस dragon बोलती है योर मैजेस्टी, क्या तुम अपनी मेमोरीज को खो चुके हो? बीस्ट गॉड भी बाहर निकल आता है। एबिस dragon उसकी तरफ देख रही होती है। बीस्ट गॉड बोलता है योर मैजेस्टी, तुम हमारे स्पिरिट एनिमल किंगडम की क्वीन हो। जीजी और मैं टेन थाउजेंड ईयर ओल्ड हो गए थे, हमारी लिमिट आ रही थी पास में, तो हमें इन बच्चों को यूज करना पड़ा हेल्प के लिए। तुम दस हजार साल से गायब हो गए हो, हमने ये नहीं सोचा था कि हम तुम्हें यहाँ पे मिलेंगे। नाना बोलती कि तुम बोल रहे हो कि मैं एक स्पिरिट एनिमल हूँ। बीस्ट गॉड बोलते नहीं, तुम उस कैटेगरी को एक्सीड कर चुकी हो, वेल तुम उससे ऊपर की चीज हो, तुम एक गॉड हो, एक ग्रेट सिल्वर dragon. तुम हमारे लीडर थे उस वॉर में जब हम ह्यूमन से फाइट कर रहे थे उनके ऑपरेशन को रोकने के लिए। हम रिवेंज लेने लगे थे उनके ऊपर क्योंकि वो हमारे लैंड के ऊपर इवेड कर रहे थे।
नाना बोलती, मैं उनकी एनिमी हूँ, पर स्पिरिट एनिमल्स के उनके खुद के घर नहीं होते हैबिटेट नहीं होता है। बीस्ट गॉड बोलता है हाँ ये सब कुछ तुम्हारी मेहनत की वजह से हुआ है कि एक एग्रीमेंट बना हमारे बीच में कि हम अलग अलग रह सकते हैं। पर तुम कुछ ज़्यादा इंजर्ड थे वेल चोटें लगी थी तुम्हें और तुम गायब हो गए थे। पर ये कुछ ज़्यादा हैरानी की बात है और अनबिलीवेबल है कि मैं तुम्हें अपनी खुद की आंखों से देख रहा हूँ। नाना सोच रही होती कि नहीं, ऐसा लग रहा है कि कुछ गलत है, कुछ कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं याद क्यों नहीं कर पा रही हूँ? उसकी मेमोरीज वेल चेन से बंधी होती है, उसे दर्द हो रही होती है। एबिस dragon बोलती है योर मजेस्टी क्या हुआ? नाना बोलती है, मुझे ऐसा मत बोलो, मैं तुम्हारी क्वीन नहीं हूँ अब। मेरे को दर्द होती है सिर्फ मैं सोचने से ही। मैं सिर्फ नॉर्मल पर्सन की तरह जीना चाहती हूँ और इन बच्चों के पास रहना चाहती हूँ। तुम यहाँ पे रह सकते हो और इनके स्पिरिट बन सकते हो। डीटीएन बोलता है कि ठीक है योर मजेस्टी तुमने जैसा बोला हम वैसे करेंगे, तुम ध्यान देना अपना। नाना सोच रही थी सिल्वर dragon मेरे को कोई भी ज़्यादा मतलब ग्रज नहीं है, गुस्सा नहीं है इंसानों के ऊपर। ऊपर से मेरे पास मेमोरी भी नहीं है, मैं सिर्फ नाना ही हूँ। क्या सिल्वर dragon का मेरे से कोई लेना देना है? मतलब बड़ी तू ही है वो। फिर हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है, वो ऐसे वेकेशन पे चले हुए थे नाना के साथ, वो खा पी रहे होते हैं ऐसे ही, हर तरह के फूड को ट्राई कर रहे होते हैं और शॉपिंग में जा रहे होते हैं साथ में ही। वो काफ़ी ज़्यादा उन्होंने ट्रैवल किया और ब्यूटीफुल प्लेसेस में वो गए। वो नाना के साथ में मतलब सो जाते थे, वो नॉर्मल चाइल्डहुड को जी रहे थे। सो गाइस एपिसोड नंबर 96 था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करो, नहीं फिर भी लाइक कर दो, शेयर करो दोस्तों के साथ, कमेंट करके बताओ अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।